जो लो जी होना पाँ एक्ससाइज करिये सेकंड चूज वर्स फोम द बोक्स तो कम्प्लीट इच संटेंस इंकम्प्लीट संटेंस इस नीचे दिते होने एट तो दे नीचे एक बोक्स है जिरे विच्चों असी रेलेवेंट हाफ संटेंस चोन के एना दिवेच फिल करना है तो फर्स्ट आवर नेशनल फ्लैग फिल्स अस विद फिलिंग ओफ प्राइड सेकंड विए ग्रीन कलर अट बोटम ओफ आवर नेशनल फ्लैग थर्ड पीकोक इस लुवड फॉर इस लुवली प्लमेज और ग्रेस दान्स फूर्थ वे फ़फ द आशोका चक्र इन वाइट पार अवर नेशनल फ्लैग फिफ वर नेशनल एंबलम इस अफिशल सील ओ गोर्वर्म इंड आव इंडिया हैंड 7th we sing the national anthem during the morning assembly of our school 8th we should stand at attention when the national anthem is being sung third take the correct choice to complete each sentence so sahih option अगया सी टिक दानिशान लगा हम आगे first the Ashoka Chakra has 24 spokes second Rabindranath Tagore was awarded the Nobel Prize in 1913 third our national anthem is janagana man the peacock has been our national bird since 1963 fifth our national anthem was written by Rabindranath Tagore आजो होना पाव वोकाबलरी enrichment करिये enrichment होन दा होर अमीर करिये अपनी English दी शब्दाव लिनू first find the odd one out in each group नीचे एक ग्रूप बढ़े हैं चार शब्दादा एदे विचो odd one out कर दो पाव जो एस ग्रूप विच नहीं टुक दा तो अपा स्पीक मनुक सेकेंड नर्स ड्राइवर बाइक पाइलट बाइक निकलेगा बार ठीक थर्ड डम साइलेंट काम क्वाइट सो डम निकलेगा डम क्यों दा गूंगा सो डम एक फिजिकल डिस अबिलिटी है बाकी तुनों सदियां मेंटली स्टेट हान स्टेट जनी हालत फूर्थ ग्लैड खुश हैपी खुश स्लो होली ज्वाइफुल खुशी सो स्लो निकलेगा बार फिफ्थ स्माइल सिंग लाफ गिगल सिंग निकलेगा बार सो सिंग की है odd one out क कि स्माइल मुश्कुराना लाफ हसना गिगल मुश्कुराना सिक्स्थ कॉर्न मकी देदाने राइस वीट फार्मर फार्मर odd one out सेवंथ लवली प्रेटी ब्यूटिफुल टुट्फुल सो टुट्फुल जड़ा है यह odd है second part fill in the blanks with suitable words from the box box से चिड़े words है उपा नीचे फिल करने हां do not look down upon the poor second look at the blackboard please third children always look forward to holidays look forward on the tongue honi fourth look out this word in the dictionary के dictionary वेचे इसनो look out करो जानी लबो fifth she is looking for a job near her house looking for उन्दा पाल करनी ठीक है sixth tom gets ill very soon please look after him look after उन्दा देख पाल करनी seventh look up for the shark when you are in the sea so look up ता मतलब उन्दा त्यान रखना शाक वल त्यान रखियो जो तुस्छी सी वेच हो eighth the inspector said I will look into the matter look into the matter होंदा के मैं मामलेरी चान बीन करांगा ठीक third part there is one misspelled word in each of the following sets underline the misspelled word and write it correctly on the given space हर एक set देवेचे एक misspelled word है जिरे spelling गलता है ओ तुसी देखना ते जड़ी अगे जगा है और देवेच उन्हों ठीक करके लिखना है पहला किया unity official so official देखना गलता है सी तो बाद आई आने नहीं पाई बग की ठीक नहीं second salute ancient ancient the spelling गलता a n c i e n t third stamp fertility revenue revenue the spelling गलता r e v e n u e fourth people remind homage currency currency the spelling गलत c u double r e n c y fifth saffron saffron misspelt है so double f आईगा sixth reform anthem peaceful document document the spelling गलत d o c u m e n t seventh inspire courage freedom government government misspelt है g o v e r n m e n t next grammar in use there is one mistake in each line of the passage given below underline the mistake and write it correctly on the given space it's primarily her line which एक एक शबद गलत है उन्हों अपर अंडर लाइन करना थे ठीक लिखना टाइगर्स आर दा बिगर मैंबर्स ओफ दा कैट फैमिली हुन दर लगया है ते नाल बिगर लाता है दर दर नाल था थर्ड डिगरी लग दिया ना टाइगर्स और दा बिगएस्ट मैंबर्स ओफट चाइट फैमिली सेकिंड लाइन दर फोरेस्ट फोलेव इंतो नहींदा दे लिव इन दफोरेस्ट उन्दा थर्ड टाइगर्स हांट डियर्स सव ते डियर नहीं आएगा डियर अगा को यह दियर दा प्लूरल डियर हुन और लार्ज केतल प्रफ्टल या वडडे पशु दे उसली लाइ इस्ञ तेल में दे और दो इपने आएगा इन्टीं स्टूंगर निया जा इस हुआ जैवेश्ट वर फ्रफिंट्वन जूर्ट रूट यहा इस हूने डिया इस जून जा इख शवीर और यूट्र आइगा इस move next you have already learned on page 37 the passive form of verb in three tenses now learn the passive form of the verb in three other tenses तुसी संती नबर पेज दे पहला तो ही अलग अलग tenses which passive voice नो समझा आजो होन असी होर अलग अलग तैंसे ज़ पैसी वाई नो समझाने कोशिश कर दे हां present continuous की लगदा है is mr plus verb the first form plus ing past continuous was were verb the first form ing third have future perfect have plus verb the third form passivage की होएगा present continuous is mr plus being plus verb the third form past continuous was were plus being plus verb the third form future perfect have plus being plus verb the third form आजो होना पर examples कर दे हैं fill in the blanks with the passive form of the italicized verbs so जेडे verbs वाले शबदे टेडे लिखे होए हन उनना नो सी passive voice form च लिखना है पहला they are planting trees along the road so किया होगा trees are being planted by them along the road second they were planting trees along the road trees were being planted by them along the road third they have planted trees along the road trees have been planted by them along the road fourth someone is stealing money from my drawer daily money is being stolen by someone from my drawer daily fifth someone was stealing money from my drawer daily money was being stolen by someone from my drawer daily six someone has stolen money from my drawer money has been stolen by someone from my drawer third complete these sentences inner sentences नो पूरा करो using the passive form of the verb in brackets जो ब्रैकेट्स जो ब्रैकेट्स इच फॉर्म्स जितियां होई हैं वह अब दियां उनना वर्त दे होई हैं उनना पैसी forms इच कनवर्ट करना है dogs in the garden dogs are not allowed in the garden second this bridge was built last year third I was brought up by my grandparents brought up on the playa मैं अपने grandparents देवल पलेया fourth this film was directed by Raj Kapoor एहे film Raj Kapoor द्वारा निर्देशित किती गई ठीक है पास्ट हो गया ना चोड़ी फिलम बन गई फिफ्ट प्योर घी and milk हों दो ने होना सो ते क्या होगा आर प्योर घी and milk are sold in this stop sixth today's match is cancelled because of the rain seventh three people were killed in a road accident yesterday next आजोर यसी pronunciation दी practice कर देया है rule की है when the letter G is followed by the wall A O or U it has a hard sound जो दो जी sound दे मगर A O अते U अंदेहन तां जी दी sound hard हों दी है यानि जोर दी बोल दी जन्दा है when G is followed by E I or Y it usually has a soft sound जो जो जी दे मगर E I ते वाई अंदेहन आम करके उस दी sound soft हों दी है soft G has the sound you hear at the beginning of jam and a hard sound at the beginning of gate चलो आप examples वर देया हो तो जानों ज्यादा clear होईगा सब तो पहला gain got gum सब्सक्राइब आप जी नो थोड़ा जोर लगा के बोलिया और जो दो जी दे पिछे E I or Y आएगा तो soft sound हो जाएगी किस तरह age giant gypsy okay आजो आप हार्ड थे soft थी practice इने examples दोरा कर दिया a go page game engine flag stage organ pigeon god guru figure orange cold large gutter change gym sugar giraffe range next composition writing prepare for your classroom a colorful chart of as many national symbols of ours as you can अपनी class वास्ते तुसी जने वी राष्टरी चिन बना सकते हो colorful chart दे उते होंने तुसी बनाओ second composition की कर सकते हो we had a number of freedom fighters who had laid down their lives for their motherland साड़े को बहुँ गिंती अजादी दे कुलाटिये हन जिना ने अपनी जिन्दगी निचावर करती अपनी मात पूंबी ले write a brief paragraph on anyone who you think was the greatest of them तुसी जिस बारे सोचते हो कि उस सारें तो महान अजादी दा संग्रामी है उदे बारे एक paragraph लिखो third as a citizen of India इंडिया दे नागरी खुंदे होए write three things you would always do तेन चीज़ां लिखो जिडियां तुसी हमेशा करोगे and three that you would never do अते जेहियां भी तेन चीज़ां लिखो जिडियां तुसी कदी नहीं करोगे जिदा पहले करना लिखे हुई है I shall always follow the laws of my country मैं अपनी country दे laws यानी कनूना अंदा पालन करांगा ते होर की कहसा दियो I shall always speak the truth I shall always follow the rules of the road सुध्धा तुसी लिख सकते हो और अगे लिखते हैं तेन चीज़ां जिडियां अपन नहीं करांगे I shall not tell a lie मैं चूट नहीं बूलाँगा I shall not breach the laws of my country I shall not commit a crime okay so AC साथा lesson so मीद है इस वीडियो तो बाद इस lesson दिनाल जुडियां हुई है सारियां तर्टियां problems challenges vanished out हो गए होंगे so मिल दे हां इस तरह दी ही अगली वीडियो विच तद तक मैंनू दियो इजाजत मैं परम जो सिंग थैंक्यू वर्य माच हुआ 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 है